तो मैं सीधा पॉइंट पे आता हूँ। ब्रो इस गेम का लिंक दे दो। गेम का लिंक डालना। मैं तो फिफ्थ स्टेज पे हूँ, मैं तो थर्टीएथ स्टेज पे हूँ। अब तो पक्का खेलूँगा ये गेम। ये कुछ कमेंट्स हैं जो मेरी पिछली ब्लू वेल वीडियो पे आए थे। जिनको नहीं पता, मैंने एक वीडियो बनाई थी ब्लू वेल के पचास टास्क के बारे में और लोगों को वार्न करा था कि इस गेम से दूर रहें। मैं पूरी वीडियो में बोल बोल के थक गया कि इस गेम से दूर रहो और तुम लोग मेरे से ही लिंक मांग रहे हो। नहीं, मेरे पास नहीं है लिंक और होता तो भी नहीं देता। यार तुम्हें मतलब समझ नहीं आ रही, एक वीडियो है, उसके मैं तुम्हें ही वार्न कर रहा हूँ कि मत खेलो इस गेम को, इस गेम से दूर रहो और तुम उसी वीडियो के कमेंट्स में मेरे से लिंक मांग रहे हो यार कम ऑन और कुछ महान लोग तो ऐसे हैं, मेरी वीडियो पे आके नीचे कमेंट कर रहे हैं, मैं तुम्हें दूँगा लिंक। और उसी कमेंट के रिप्लाई में कई लोग डाल रहे हैं कि भेज लिंक, मेरे को दे लिंक। यार कम ऑन प्लीज़ यार थोड़ा तो सीरियस हो, इस टॉपिक को सीरियसली लो। कुछ कमेंट करते हैं, मैंने ये गेम डाउनलोड कर ली, आज स्टार्ट करूँगा, इतने टास्क पे पहुँच चुका हूँ। सच्ची बता रहा हूँ, जिन जिन लोगों ने कमेंट करा है ना और जो ये सोचते हैं, वो उन्हीं लोगों में से हैं जिनको इस गेम का क्रिएटर हटाना चाहता था। जिनको नहीं पता इस गेम के क्रिएटर ने ये गेम इसलिए बनाई थी कि जो वर्ल्ड में यूजलेस लोग हैं, जिनकी कोई वैल्यू नहीं है, वो उनको हटाना चाहता था। और तुम उसी कैटेगरी में आ रहे हो। तो सीधा क्वेश्चन आता है कि मैं ये वीडियो बना क्यों रहा हूँ? मैं वीडियो ये इसलिए बना रहा हूँ क्योंकि पिछली वीडियो पे कई कमेंट्स ऐसे थे जिनको आंसर करना ज़रूरी था। कुछ चीज़ें मेरे को भी बोलनी थी और आज सुबह मैं उठा हूँ और उठते ही मेरे को ब्लू वेल की वजह से सुसाइड की एक और न्यूज़ मिली है। ये न्यूज़ आई केरला से, क्योंकि केरला में एक बच्चे ने सुसाइड कर लिया है इसी ब्लू वेल गेम की वजह से। वो बच्चा सिर्फ़ 16 साल का था और इस गेम की वजह से उसने सुसाइड कर लिया। ये गेम उसने नाइन मंथ्स पहले कुछ शुरू करा था। वो धीरे धीरे करके टास्क कर रहा था। उसकी मॉम को उसने बताया था कि वो ये चैलेंज कर रहा है, लेकिन उसकी मॉम अवेयर नहीं थी इसके बारे में, तो इन्होंने इतना ध्यान नहीं दिया। और वो उन्होंने बाद में जब डिस्क्राइब करा कि ये ब्लू वेल गेम के बारे में कुछ डिस्कस करा, तब जाके पता चले सुसाइड का मेन रीज़न क्या है। मेरी लास्ट वीडियो का पर्पज़ यही था कि मैं अवेयरनेस फैला सकूँ इस चीज़ के बारे में, जिससे कम लोग इसके पीछे पड़े और कुछ बेवकूफ़ लोग मेरी पिछली वीडियो पे कमेंट्स में लिंक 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 मांगे जा रहे हैं। प्लीज़ यार कुछ तो ध्यान रखो अपना। पहले ये सोचो तुम ये चैलेंज कर भी लो और समहाउ भगवान ना करे तुम पहुँच जाओ फिफ्टी स्टेज तक और सुसाइड कर लो। ये सोचो तुम्हारे जाने बाद तुम्हारे पेरेंट्स की क्या हालत होगी। सेम उस बच्चे का जिसने केरला में सुसाइड करा है, उसके पेरेंट्स ने कितना कुछ सोचा होगा यार उसके लिए कि फ्यूचर में से कराएँगे, और उसने सुसाइड करा, उसके पेरेंट्स पे क्या बीती होगी। मुझे पता है यार इसके अंदर टोटली उसके पेरेंट्स की भी गलती नहीं थी, वो नहीं अवेयर। कई बार होता है पेरेंट्स हर चीज़ के बारे में तो अवेयरनेस रख नहीं सकते, लेकिन अगर तुम एक पेरेंट हो और तुम्हारा कोई बच्चा है तो तुम प्लीज़ यार उस पर ध्यान रखो, वो क्या कर रहा है, क्या बोल रहा है, उसका सोशल इंटरेक्शन कितना है, रात को अगर जाके कुछ देख रहा है तो क्या देख रहा है, कहाँ जा रहा है, किसके साथ जा रहा है, कहीं अपने आप को हर्ट तो नहीं कर रहा, किस तरह से बिहेव कर रहा है, ऑकवर्डली बिहेव तो नहीं कर रहा।
जिन जिन लोगों ने मेरी लास्ट वीडियो देखी उसमें मेजोरिटी मेरे सपोर्ट में थे। अब मैं उनको thank you कहना चाहता हूँ जिन्होंने ये वीडियो शेयर करी, अवेयरनेस फैलाई एंड जो भी चाहते थे कि दूसरों को, लोगों को भी पता चले इसके बारे में। एंड कुछ लोग ऐसे भी थे जो नेगेटिव सोच रहे थे, लिंक मांग रहे थे, लोगों को और अट्रैक्ट कर रहे थे उस गेम की तरफ। एक चीज़ याद रखना, कोई भी पर्सन तुम्हें इस गेम की तरफ अट्रैक्ट करता है या इसका लिंक भेजता है तो वो तुम्हारा वेल विशर नहीं है। अब ये सिर्फ तुम पे डिपेंड करता है कि तुम किस साइड हो। Thank you so much for watching and I hope कि तुम्हें ये बात समझ आई होगी, तुम मेरी बात से मेरे से कनेक्ट कर पाए होगे और मेरी टेंशन का मेन रीज़न समझ पाए होगे कि मैं क्यों बार दूसरी बार इस चीज़ पे वीडियो बना रहा हूँ। एंड प्लीज़ दोबारा मेरे से इस गेम का लिंक मत मांगना। आजकल इंटरनेट पे एक नया गेम आया है या नया चैलेंज आया है जिसका नाम है ब्लू व्हेल। लेकिन कुछ दिनों पहले इसी गेम की वजह से मुंबई में एक टीनेजर ने सुसाइड कर लिया था और ये न्यूज़ सुनने के बाद मेरे दिमाग में एक ही चीज़ आई कि ऐसा है क्या इस गेम में।